स्वागत है आप सभी का स्टैटिक जीके में। आज की हमारी वीडियो फिर से सीटेट के नए एग्जाम डेट से लेकर के होगी और आपके दिमाग में ये बहुत से ऐसे डाउट्स होंगे कि आखिर आपका जो पेपर है वो एक्चुअली में कब होने वाला है। तो सारे डाउट्स आपके इस वीडियो में मैं क्लियर कर दूंगा। तो जरूरी ये है कि पूरी वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा बिना स्किप किए। अगर वीडियो को आप स्किप कर दोगे तो बीच में कुछ ऐसी बातें बोली जाती हैं जो छूट जाएंगी तो आपके डाउट्स बने रहेंगे। ठीक है, स्टार्ट करते हैं वीडियो को और आपके ही कमेंट्स को लेकर के मैं आप सभी के जो हैं जो डाउट्स हैं वो क्लियर कर दूंगा। ठीक है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। स्क्रीनशॉट आपके सामने ओपन होगा, लेकिन उससे पहले प्लीज सब्सक्राइब बटन प्रेस करके बगल में एक बेल आइकन होगा उसको जरूर ऑन करिएगा। सबसे पहला कमेंट यहां पर है प्रवीण कुमार का कि सर 11 अक्टूबर को यूपी पीसीएस का होगा तो सेंटर तो मिलना चाहिए, पेपर किस हिसाब से होगा। मैंने पिछली वाली वीडियो में आपको बताया था कि सितंबर में नहीं हो सकता और 4 अक्टूबर को आपका आईएएस का पेपर है तो 4 तारीख को भी नहीं होगा। बचती है डेट हमारे पास 11 अक्टूबर, 18 अक्टूबर और 25 अक्टूबर। यहां पर प्रवीण ने इसीलिए लिखा है सर 11 अक्टूबर को कैसे हो सकता है। मैं आपको बता दूं कि सीबीएसई ना ही कोई गवर्नमेंट इस बात की गारंटी लेता है कि साल भर आप जितने भी फॉर्म निकल रहे हैं आप भरते जाओगे भरते जाओगे तो क्या कोई और पेपर नहीं होगा साथ में? नहीं। जैसे कि मान लो कि आप जो है यूपी पीसीएस का फॉर्म आपने भर रखा है तो यूपी पीसीएस का जो सिलेबस है, उसका जो कॉन्सेप्ट है, पेपर लेने का तरीका है, ये सब कुछ डिफरेंट है, है ना। बाकी सीटेट से अगर हम कंपेरिजन करते हैं तो सीटेट का भी बिल्कुल डिफरेंट है, सिलेबस इसका डिफरेंट है, कॉन्सेप्ट अलग है, पेपर लेने का तरीका अलग है, पेपर कौन ले रहा है ये भी अलग है। तो आप किसी और एग्जाम से सीटेट के एग्जाम की कंपैरिजन नहीं कर सकते। ठीक है, दूसरा कमेंट देखिए यहां पर लिखा हुआ है कि अमोद गुप्ता ने कमेंट किया है कि सर जुलाई और दिसंबर एक साथ होंगे क्या? मैं आपसे बता दूं कि अभी ये जुलाई का पेपर तो हैंडल करा नहीं पा रहे हैं, है ना, और जुलाई वाले में ही लगभग 35 लाख स्टूडेंट हैं, है ना, जीरो भी कम पड़ जाएंगे यहां पर लिखने में। 35 लाख स्टूडेंट हैं यहां पर सीटेट का फॉर्म भरने के लिए, फॉर्म भरा है जुलाई वाले में। तो आप ये बताओ कि क्या जुलाई और दिसंबर वाला कैसे साथ में करा सकते हैं, ये एक साथ वो कैसे दो पेपर को हैंडल करा पाएंगे? एक तो वो करा नहीं पा रहे। मुझे ऐसा लग रहा है, ऐसा मैं एनालिसिस कर रहा हूं कि दोनों पेपर एक साथ 101% नहीं हो सकता, क्योंकि यहां पर सीबीएसई के ऊपर भी प्रेशर होगा और स्टूडेंट के भी पास प्रेशर होगा कि सर कैसे दोनों पेपर एक साथ करा लिए जाएंगे, है ना। तो इस तरीके से आप समझने की कोशिश करो कि ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता कि पेपर आपके दोनों, बहुत से ऐसे यूट्यूब चैनल हैं जो आपको बता रहे हैं कि दोनों साथ में होंगे। मैं कह रहा हूं, मेरा खुद का एनालिसिस मैं आपको बता रहा हूं कि दोनों पेपर होने के चांसेस बहुत rarest in the rarest case में है, क्योंकि आप देखो कि अब इंडिया एक नंबर पे पहुंचने वाला है। अब आपके दिमाग में होगा सर किस नंबर, किस चीज में एक नंबर पे, मैं आपको बता रहा हूं कोरोना वायरस में इंडिया अब एक नंबर पे पहुंचने वाला है।
विद इन चार से पांच दिन के अंदर पूरे दुनिया को ही पीछे छोड़ देगा, है ना। और किसी चीज में पीछे नहीं छोड़ पाता, लेकिन कोरोना में ये पीछे छोड़ देगा। देख लेना आपकी एक नंबर पे इंडिया पहुंच जाएगा, इस टाइम पे दूसरे नंबर पे है, एक पे पहुंच जाएगा। तो इतने ज्यादा केसेस बढ़ रहे हैं, मुझे ऐसा लग रहा है पॉसिबिलिटीज बहुत कम है कि दोनों जो है ये पेपर साथ में करा पाए, ठीक है। और तीसरा कमेंट यहां पर हमने लिया है प्रतिभा शर्मा का। इसी तरीके से अगर आपको भी कोई डाउट्स होता है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख दिया करना, आपके भी कमेंट को हम वीडियो में इंक्लूड किया करेंगे, ठीक है। तो यहां पर लिखती है कि सर जिसने एसआई और सीटेट दोनों ही एग्जाम का फॉर्म फिल किया हो उसका क्या 11 अक्टूबर को नहीं होना चाहिए? मैं आपसे अभी बता चुका हूं कि आप साल भर फॉर्म भरते रहो किसी भी एग्जाम का, तो कोई ना कोई ऐसा एग्जाम होगा जो सीटेट के साथ मिसमैच हो जाएगा, वहां पर वो टैली कर जाएगा। तो ये कोई सीबीएसई ना ही गारंटी लेती है, ना ही कोई गवर्नमेंट गारंटी लेती है कि साल भर आप कोई एग्जाम का फॉर्म भरो तो सीटेट का एग्जाम क्या नहीं होगा। नहीं, आप कोई भी स्टेट के एग्जाम, कोई भी एग्जाम से आप सीटेट के एग्जाम की कंपैरिजन मत करो कि ये एग्जाम इस दिन होने वाला है तो सीटेट का नहीं होगा। देखिए अच्छे लेवल के जो एग्जाम होते हैं, जैसे आईएएस लेवल का एग्जाम हो गया, तो इसमें बहुत से स्टूडेंट भरते हैं पेपर को। हर कोई अगर जो है ग्रेजुएशन हो गया तो सोचता है कि चलो यार एक बार ट्राई कर लेते हैं आईएएस का, देखते हैं पेपर कैसा आता है। तो मैक्सिमम स्टूडेंट भरते हैं आईएएस का एग्जाम और अच्छे लेवल पे होता है, तो इस दिन चांसेस बहुत कम हो जाते हैं कि सीटेट का एग्जाम टैली करे। बाकी के जो एग्जाम है छोटे मोटे एग्जाम्स होते हैं, तो इस दिन टैली करने के चांसेस बहुत कम होते हैं, तो इसमें आप कंफ्यूज मत हुआ करिए, ठीक है। अब यहां पर मैं एक बात बता दूं आपको कि मैंने बताया सितंबर में नहीं हो सकता, अक्टूबर 4 अक्टूबर भी क्लियर कर दिया। 11 अक्टूबर अगर आपको, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि भाई 25 अक्टूबर से लेकर के और लास्ट तक आप मानो कि अक्टूबर लास्ट तक अगर आपका सीटेट का एग्जाम हो जाता है तो वेल एंड गुड है। अगर नहीं होता है तो नवंबर में होने के चांसेस आप 20% मानो, क्योंकि छुट्टियां बहुत पड़ रही हैं। बहुत से ऐसे कमेंट आए सर विजयदशमी पड़ रही है, दिवाली भी पड़ रही है नवंबर में, तो मैं आपसे कहता हूं बिल्कुल ये बहुत सारे त्योहार पड़ रहे हैं नवंबर में, तो पेपर होने के बहुत कम चांसेस हैं। दिसंबर में चांसेस आपके हो सकते हैं। दिसंबर वाली प्रूफ वाली वीडियो मैंने बनाई है, यहां ऊपर आई बटन पे आ रहा होगा, आप देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो पेपर आपका दिसंबर तक जा सकता है, यहां पर होने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं दिसंबर में, ठीक है। अक्टूबर में 50% चांसेस हैं, लेकिन दिसंबर तक होने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। तो आप लोग प्लीज सभी लोग कंफ्यूज मत हुआ करिए, और जो भी आपके डाउट्स हुआ करें आप कॉमेंट सेक्शन में लिखा करिए, आपके हर एक डाउट्स का रिप्लाई मैं कमेंट में जरूर दूंगा, और आपके अगर कमेंट अच्छे होंगे तो उनको वीडियो में इंक्लूड जरूर करूंगा। तो thank you so much watching this video, keep smiling, stay home, stay safe.